शिव बोले, हे वत्स, अब मैं तुम्हें श्रावण मास के शुक्ल पक्ष में आने वाली तृतीया तिथि को किए जाने वाले उत्तम तथा पवित्र स्वर्ण गौरी व्रत के बारे में बतलाता हूँ। उस दिन व्रती को सुबह जल्दी उठकर नित्य कर्म व स्नान से निवृत्त होकर संकल्प करना चाहिए। तब सोलह उपचारों से शिव और पार्वती का पूजन करना चाहिए। साथ ही इस प्रकार प्रार्थना भी करे, हे जगतपति, हे सुरपति, हे जगदीश्वर, मेरी अर्चना आप स्वीकार करें। भवानी महादेवी के सोलह बान पति पत्नियों जोड़े को दान में देता हूँ। पहले चावल का आटा बनाएं। चावल के आटे से बनाए गए सोलह मीठे पकवान बांस की सोलह टोकरियों में सजाकर, उनके साथ वस्त्रादि रखकर, स्वर्ण अलंकार आदि से सजाकर, अपनी पत्नी सहित ब्राह्मणों को बुलाकर अपने सम्मुख बिठाकर बोले, मैं व्रत को पूरा करने के लिए, फल प्राप्त करने के लिए यह आपको देता हूँ। वस्त्राभूषण अलंकार आदि से परिपूर्ण पतिव्रत धर्म सहित शाभन सुवासिनी इसे ग्रहण करें। इस प्रकार एक वर्ष, चार वर्ष, आठ वर्ष और सोलह वर्ष तक व्रत कर तत्पश्चात पूजा पूरी करने के बाद ही उद्यापन करें। कथा सुनने के बाद महर्षि व्यास की पूजा करें। सनत कुमार ने शिव से पूछा, हे प्रभु, पहले यह व्रत किसने किया था, इसका महात्म्य क्या है, ये सब आप मुझे विस्तार से बतलाएं करें। शिव बोले, हे वत्स, ये स्वर्ण गौरी व्रत पृथ्वी के समस्त प्राणियों को धन धान्य से परिपूर्ण कर अतुल धन संपदा का स्वामी बना देता है। पुरातन काल में सरस्वती के तट पर बसी सुविला नगरी में चंद्रप्रभा नरेश का शासन था। वह अतुल धन संपदा का स्वामी और अति बलशाली था। उसकी दो अति रूपवान रानियां थीं। उनके नाम महादेवी तथा विशाला थे। बड़ी रानी महादेवी को नरेश अधिक चाहते थे। एक दिन राजा वन में शिकार खेलने गए। वहां पर अनेक प्रकार के पशुओं का शिकार करते हुए काफी समय व्यतीत हो गया तो वे भूख प्यास से व्याकुल हो इधर उधर घूमने लगे। काफी दूर निकल जाने पर उन्हें एक तालाब दिखलाई पड़ा। तालाब चारों से मनोरम था। वहां राजा ने देखा कि देवलोक की अप्सराएं स्वर्ण गौरी की पूजा में लीन थीं। उनको राजा ने कहा, हे देवियों, आप यहाँ किस प्रयोजन हेतु ये पूजन कर रही हैं? इस पर उन्होंने उत्तर दिया, हे नरेश, हम सब स्वर्ण गौरी की पूजा कर रही हैं। इस व्रत के फलस्वरूप प्राणियों को प्रत्येक प्रकार की धन संपदा मिलती है। इसलिए हे नरेश, आपको भी अपनी प्रजा की भलाई एवं धन प्राप्ति के लिए यह व्रत अवश्य ही करना चाहिए। इस पर राजा बोले, हे देवियों, इस व्रत को करने की विधि मुझे मालूम नहीं है, वह आप मुझे बतलाएं। इससे प्राप्त होने वाला फल भी मुझे कह सुनाइए। अप्सराएं बोलीं, हे नरेश, श्रावण मास में शुक्ल पक्ष में आने वाली तृतीया तिथि को यह व्रत किया जाता है। इसमें शिव पार्वती का श्रद्धा और भक्ति से पूजन किया जाता है। इसके लिए पुरुष वर्ग अपने दाएं हाथ में सोलह तार का डोरा और स्त्री वर्ग सोलह तार का डोरा गले या बाएं हाथ में बांधते हैं। इस व्रत की बस यही विधि है। चंद्रप्रभा नरेश ने भी सोलह तार का डोरा अपने दाएं हाथ में बांधकर प्रभु से प्रार्थना की, है जन दुख निवारक महाप्रभु, मैं आपके व्रत के लिए ये डोरा अपने हाथ में बांधता हूँ, आपका दयापूर्ण हस्त मुझ पर रहे। तब राजा इस व्रत को समाप्त कर राजधानी गए, परंतु राजा के हाथ में डोरा देखकर रानी अति क्रोधित हो उठी। उसने राजा के हाथ से डोरा बलपूर्वक तोड़कर बाहर दूर एक वृक्ष पर डाल दिया। राजा ने उसे ऐसा करने से बहुत मना किया, परंतु रानी ने राजा की बात नहीं मानी।
उस डोरे के स्पर्श से वो सूखा पेड़ अल्पकाल में ही हरा भरा हो गया। छोटी रानी इससे बहुत प्रभावित हुई। उसने पेड़ पर से वह डोरा उतारकर अपने हाथ में बांध लिया। उस डोरे के प्रभाव से छोटी रानी का रूप लावण्य अधिक निखर गया तो अब वह राजा को प्रिय लगने लगी। बड़ी रानी ने व्रत के डोरे का अपमान किया था, फलत राजा ने उसका परित्याग कर दिया और वह दुखी हो वन में चली गई। वहां जाकर उसने पार्वती का ध्यान किया। वह वहां पर मुनियों के आश्रम के पास कुटिया बनाकर रहने लगी। मुनि उसे देखकर अति कुपित हुए और उसे वहां से भगा दिया। तब वह दुखी हो उस वन में दूसरी जगह जा बैठी। उसे वहां पर बैठे देखकर पार्वती का हृदय द्रवित हो गया। उसने रानी को दर्शन दिए। रानी ने प्रसन्न हो उसकी चरण वंदना की और प्रणाम कर बोली, हे देवी, आपकी जय हो। हे शंकर पत्नी, हे भक्तवत्सली, आपकी जय हो। आपको बारंबार प्रणाम है। हे मंगले, आप वंदनीय हैं। इस प्रकार देवी ने भी पार्वती से वर प्राप्त कर स्वर्ण गौरी का व्रत किया। व्रत के प्रभाव से नरेश जंगल में रानी के पास पहुंचा। वह रानी को महल में वापस ले आया। महादेवी के स्वर्ण गौरी व्रत के प्रभाव से राजा तथा उसकी दोनों रानियों की समस्त मनोकामनाएं पूरी हो गई। उन तीनों ने समस्त रिद्धि सिद्धियों का उपभोग किया। मरणोपरांत राजा अपनी रानियों सहित शिवलोक चला गया। शिव बोले, हे पुत्र, इस प्रकार जो भी प्राणी स्वर्ण गौरी का व्रत नियमानुसार करता है वह मुझे तथा पार्वती को अत्यंत प्रिय लगता है। भूलोक में उस पर लक्ष्मी की वर्षा होती है, उसके समस्त दुश्मनों का विनाश होता है। अंतकाल में वह भव बंधन से मुक्त हो शिवधाम जाता है। शिव जी ने कहा, है वत्स, अब आप दत्चित हो उद्यापन की विधि सुनो। शुभ तिथि, शुभ वार, चंद्रबल व ताराबल हो जाने पर मंडप में अष्टपत्र कमल पर अनाज से परिपूर्ण कलश रखकर उस पर तांबे का पात्र जो सोलह पल का हो रखें। उस पर भी एक बड़ा पात्र रखें जो तिल से परिपूर्ण हो। सबसे ऊपर शिव पार्वती की प्रतिमाएं रखें। उनके साथ दो सफेद वस्त्र तथा यज्ञोपवीत भी रखें। विधि अनुसार वेद मंत्रों से पूजा करें। रात्रि जागरण भी करें। दूसरे दिन ग्रह होम और आधान होम करें। तब एक हजार अथवा एक सौ आहुतियां दें जो जौ मिश्रित तिल को घी में मिलाकर बनी हो। आचार्य का पूजन करके उसे वस्त्र, आभूषण, गौ आदि दान में दें। तब सोलह बान दान करके ब्राह्मणों को भी भोजन कराएं। ब्राह्मणों को भी अपने धन की क्षमता के अनुसार स्वयं पत्नी सहित दक्षिणा दें। श्रावण मास महात्म्य अध्याय माइनस बारह स्वर्ण गौरी व्रत का फल। इस बारहवें अध्याय के पाठ व श्रवण से शिव पार्वती कृपा व शिवधाम की प्राप्ति होती है।